नमस्कार दोस्तों, Garima IAS YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग मानव संघर्ष के इतिहास के महत्वपूर्ण काल प्रागैतिहासिक काल के बारे में जानेंगे, जिसे पाषाण काल के नाम से भी जाना जाता है। पाषाण का अर्थ पत्थर होता है, इसलिए इसे पत्थर का काल भी कहा जाता है, क्योंकि इस काल के मानव पत्थर से बने उपकरणों और औजारों का उपयोग किया करते थे। आपको मैं बता दूं फ्रेंड्स, पाषाण काल को तीन भागों में विभाजित किया गया है। एक पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। पूरा का मतलब प्राचीन होता है, मध्य का मतलब मिडिल, नव का मतलब नया। आप लोग ये चीज़ें समझ में आया होगा। आइए आपको बताते हैं कि इस वीडियो में हम लोग किन किन चीज़ों के बारे में जानने वाले हैं। तो सबसे पहले जानेंगे प्रागैतिहासिक काल क्या है, उसके बाद जानेंगे पाषाण काल क्या है, उसके बाद जानेंगे आदिमानव काल क्या है, उसके बाद जानेंगे प्रागैतिहासिक काल के कौन कौन से लक्षण हैं, उसके बाद जानेंगे पाषाण काल कितने प्रकार के हैं, उसके बाद जानेंगे पाषाण काल के कौन कौन से औजार और हथियार हैं, और उसके बाद जानेंगे भारत में पाषाण काल के प्रमुख स्थल कौन कौन से हैं। तो सबसे पहला जो है हमारा प्रागैतिहासिक काल, इसके बारे में जानते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मैं बता दूं कि इतिहासों का अध्ययन जो है फ्रेंड्स साक्ष्यों के आधार पर किया जाता है। इतिहास का अध्ययन साक्ष्य या स्रोतों के आधार पर किया जाता है। ये स्रोत या साक्ष्य दो प्रकार के हो सकते हैं, एक तो पुरातात्विक साक्ष्य और दूसरा साहित्यिक साक्ष्य। यानी इतिहासों के बारे में हम दो तरीके से जान सकते हैं। एक तो बीते समय में जो भी ग्रंथ लिखे गए हैं, किताबें लिखी गई हैं, उस माध्यम से उसे साहित्यिक साक्ष्य कहेंगे। और पुरातात्विक साक्ष्य मतलब बीते समय में जो भी साक्ष्य मिले हैं, जैसे कि ह्यूमन बॉडी मिला है, मानव के कंकाल मिले हैं, उसके अलावे उस समय के कौन-कौन से उपयोग में औजार किया करते थे, यानी मानव कौन-कौन से चीज़ों का उपयोग किया करते थे, तो उनके हथियार, उनके मृदभांड, उनके एग्रीकल्चर से रिलेटेड चीज़ें, कृषि से संबंधित चीज़ें, तो इन सारी चीज़ों के बारे में पुरातात्विक साक्ष्य आता है। पुरातात्विक साक्ष्यों के अंतर्गत भौतिक चीज़ें आती है और साहित्यिक साक्ष्यों के अंतर्गत आप लोगों को लिखित विवरण मिलता है। तब आइए हम लोग समझते हैं प्रागैतिहासिक काल को। तो फ्रेंड्स, इतिहास को, संपूर्ण इतिहास को तीन भागों में विभाजित किया गया है, प्रागैतिहासिक काल, अर्धऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। प्रागैतिहासिक काल किसे कहते हैं फ्रेंड्स? तो इतिहास की, जिस इतिहास की जानकारी हमें लिखित साक्ष्य से नहीं मिलती है उसे प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। जैसे आदि मानव का काल, आदि मानव को आपको लिपि का ज्ञान नहीं था, ध्यान में रखिएगा। आदि मानव को लेखन शैली का ज्ञान नहीं था, इसीलिए उसे प्रागैतिहासिक काल कहा जाता है, क्योंकि इस काल की जानकारी हमें किन चीज़ों से मिलती है, तो केवल और केवल पुरातात्विक साक्ष्यों से मिलती है। पुरातात्विक साक्ष्य कहने का मतलब यह कि उस समय के जो भी औजार हैं उनसे, उस समय के जो भी मृदभांड है यानी मिट्टी के बर्तन जो बनाए जाते थे उनसे, इन सारी चीज़ों से हम लोगों को जानकारी प्राप्त होती है।
यह प्रागैतिहासिक काल आदिमानव काल के नाम से भी जाना जाता है, आप लोग समझ लीजिएगा। उसके बाद अर्ध ऐतिहासिक काल को जान लीजिए। तो अर्ध ऐतिहासिक काल में फ्रेंड्स लिखित साक्ष्य तो मौजूद हैं, लेकिन उनको पढ़ा नहीं गया है। जैसे भारत के सिंधु घाटी सभ्यता का काल, सिंधु घाटी सभ्यता में लिपि का ज्ञान लोगों को था। उस उस काल के लोग जो थे भावचित्रात्मक लिपि का उपयोग किया करते थे, यानी उनका उनकी जो लिपि थी वो चित्र जैसी लिखी जाती थी, चित्र चित्र जैसी लिखी जाती थी, यानी चित्र के रूप में प्रदर्शित किया जाता था, फिगर के रूप में उस समय की लिपि हुआ करती थी। तो इस समय के तो लिखित साक्ष्य मौजूद हैं, लेकिन पढ़े नहीं गए हैं अभी तक, अभी तक इसको पढ़े नहीं गए हैं, ध्यान में रखिएगा। इस काल में लिपि ही नहीं था, इस काल में लिपि है तो पढ़ा नहीं गया है। और ऐतिहासिक काल के जो है फ्रेंड्स इसमें लिखित साक्ष्य मौजूद है, ध्यान में रखिएगा, इसमें लिखित साक्ष्य भी मौजूद है और पुरातात्विक साक्ष्य भी मौजूद है। इससे ऐतिहासिक काल की जानकारी हमको प्राप्त होती है, तो इसे ऐतिहासिक काल में रखा गया है। जैसे प्राचीन भारत का इतिहास, प्राचीन भारत के इतिहास के अंतर्गत हम लोग कहाँ से कहाँ तक लेंगे, तो इसके अंतर्गत आप लोग ध्यान में रखिएगा फ्रेंड्स, बौद्ध काल से लेकर के आज तक का इतिहास जो है ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आता है। तो ये चीज़ें आप लोग को समझ में आ गया होगा। प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत केवल लिखित साक्ष्य नहीं है, केवल पुरातात्विक साक्ष्य है। अर्ध ऐतिहासिक काल के अंतर्गत लिखित साक्ष्य और आपको पुरातात्विक साक्ष्य दोनों हैं, लेकिन लिखित साक्ष्य को पढ़ा नहीं गया है। ऐतिहासिक साक्ष्य काल के अंतर्गत इसमें लिखित साक्ष्य मौजूद है और पुरातात्विक साक्ष्य भी मौजूद है, और लिखित साक्ष्य जो है उसको पढ़ा भी गया है, यानी लिपि का ज्ञान ऐसे लोगों को था। आइए जानते हैं कुछ और चीज़ों को। यहाँ पर इतिहास को जैसे कि मैंने बताया तीन भागों में बांटा गया है, प्रागैतिहासिक काल, अर्ध ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। प्रागैतिहासिक काल का फ्रेंड्स काल जो है वह अज्ञात काल से पच्चीस सौ ईसा पूर्व माना जाता है। यहाँ पर किसी किसी बुक में आपको पाँच लाख भी मिलेगा, अलग अलग बुकों में अलग अलग देखने को मिल सकता है, लेकिन आप लोग ध्यान रखिएगा, इसी काल को याद रखिएगा, हमेशा आपको काम में आएगा। अज्ञात काल से पच्चीस सौ ईसा पूर्व, अर्ध ऐतिहासिक काल का जो पीरियड है वो पच्चीस सौ ईसा पूर्व से लेकर छः सौ ईसा पूर्व, और ऐतिहासिक काल का जो पीरियड है वो छः सौ ईसा पूर्व से लेकर वर्तमान तक। यानी प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत आदि मानव काल आता था, आदि मानव पत्थरों का उपयोग किया करते थे, इसलिए इसे पाषाण काल के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद अर्ध ऐतिहासिक काल के जानते हैं कि इसके अंतर्गत सिंधु सभ्यता का काल और वैदिक काल। आप लोगों को पता होगा कि वैदिक काल में भी लिपि का ज्ञान नहीं था, तो आप लोग बोलिएगा वेदों का निर्माण कैसे हुआ। तो वेद जो था फ्रेंड्स वो श्रवण परंपरा के माध्यम से चलता था, यानी एक लोग सुन करके याद करते थे और वे दूसरों को सुनाते थे, और पीढ़ी दर पीढ़ी इसी तरीके से संचरण हुआ करता था। एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी के लोग याद कर करके आगे की ओर बढ़ाते थे। तो आपको समझ में ये चीज़ें आ गया होगा। और ऐतिहासिक काल के अंतर्गत सिंधु सभ्यता का काल और वैदिक काल, ये दो चीज़ें आती है। उसके बाद जा, जान लेते हैं ऐतिहासिक काल, तो छः सौ ईसा पूर्व यानी बौद्ध काल से आज तक का इतिहास ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आता है। तो इस वीडियो में हम लोग मुख्य रूप से प्रागैतिहासिक काल के बारे में जानने वाले हैं। अब आपको समझ में आएगा प्रागैतिहासिक काल के लक्षण क्या है, तो इसे जान लेते हैं। तो प्रागैतिहासिक काल के दो लक्षण है फ्रेंड्स, एक तो पुरातात्विक साक्ष्य की उपलब्धता और लिखित साहित्यिक साक्ष्य का अभाव, ये ध्यान में रखिएगा। दो लक्षण पाए जाते हैं, दो लक्षण से आप लोग पहचान सकते हैं कि यह प्रागैतिहासिक काल है। एक जो है पुरातात्विक साक्ष्य मिलेगा आपको, पुरातात्विक साक्ष्य के अंतर्गत उस समय के मानव के जो मस्तिष्क हैं उनके हड्डियों देखने को मिलेगा, कंकाल मिलेगा। उस समय के हड्डियों का उपयोग जो किया करते थे हथियारों का, उससे पत्थर के बने उपकरणों का उपकरणों और औजारों का उपयोग करते थे, उससे मिट्टी के बने बर्तनों से बर्तनों का उपयोग करते थे जिसे मृदभांड के नाम से जाना जाता है, उससे गर्तावास गड्ढे के घर बना करके रहा करते थे, उससे भी जानकारी मिलती है। लिखित साहित्यिक साक्ष्य का अभाव है क्योंकि लिपि का ज्ञान नहीं था इस समय, इसलिए लोग लिखा नहीं करते थे। लेकिन एक बात ध्यान में रखिएगा कि ये लोग चित्रकारी जरूर किया करते थे। इस काल के जो लोग थे वो चित्रकारी किया करते थे, जैसे यहाँ पर चित्रकारी आप लोग देख सकते हैं। यह भीमबेटका का है, मध्य प्रदेश में एक भीमबेटका नाम का जगह है, वहीं पर भीमबेटका की गुफाएं हैं जो प्रागैतिहासिक काल का है, ध्यान में रखिएगा। वहाँ का जो यह भीमबेटका की गुफाएं हैं यह मध्य प्रदेश के रायसेन जिला में स्थित है। ये चीज़ें आपको समझ में आया होगा। अब आइए आगे की चीज़ों को जानते हैं, पाषाण काल के प्रकार को जानें। फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं, मानव विकास के आधार पर मानवीय सभ्यता को दो कालों में विभाजित किया गया है। मानव का विकास करने का मतलब एक तरफ देख रहे हैं आप लोग, मानव जो है एक समय बंदर के जैसा था, धीरे धीरे उसमें विकास होते होते आज तक के मानव तक हम लोग पहुंचे हैं। तो पहले का जो मानव था वह फ्रेंड्स पाषाण यानी पत्थर का उपयोग किया करता था, तो पत्थर का काल पाषाण काल के नाम से। और जब से धातु का यूज किया लगा, मेटल का यूज करने लगा, धातु से बने उपकरणों और हथियारों का बनाने लगा, उसको धातु युग के नाम से जाना जाता है। तो धातु युग फ्रेंड्स आप लोग आज का वर्तमान युग भी धातु युग है, ध्यान में आप लोग रखिएगा। तो ये चीज़ें आपको समझ में आया होगा। मानव विकास करने से मतलब पहले जो था आदि मानव से लेकर के आज तक जो विकास हुआ है, यानी बंदरों से लेकर के जब यह मांस खाया करते थे, कच्चे मांस खाया करते थे, आप लोग शिकार किया करते थे, ये चीज़ें आप लोगों को पता होगा। आइए कुछ चीज़ों को समझते हैं, पाषाण काल के प्रकार समझते हैं। तो पाषाण काल के तीन प्रकार है फ्रेंड्स, जिसे पाषाण काल को आप प्रागैतिहासिक काल भी बोल सकते हैं, ध्यान में रखिएगा। इसके तीन प्रकार हैं, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। पूरा पाषाण काल की क्या क्या विशेषताएं हैं तो इसे ध्यान में रखिएगा। पूरा पाषाण काल के लोग जो थे फ्रेंड्स आखेटक व खाद्य संग्राहक थे। आखेटक का मतलब शिकारी होता है और खाद्य संग्राहक का मतलब भोजन को इकट्ठा करना, यानी इस समय के लोग भोजन को इकट्ठा करते थे, भोजन मतलब मांसाहारी थे इस समय के लोग, शिकार किया करते थे और उसको मारकर संग्रह किया करते थे और भोजन को इकट्ठा करके रखा करते थे और खाते थे, यानी शिकारी थे। आखेटक का मतलब शिकारी और खाद्य संग्राहक, उसको इकट्ठा करके खाते थे। मध्य पाषाण काल के लोग जो थे फ्रेंड्स वे शिकार तो किया करते थे और वो पशुपालक भी बन गए, यानी पशु को पालतू बनाने लगे और उसके दूध और मांस को खाने लगे। जैसे कि पशुपालन और उनको उनके जो भी पशु थे उसको लेकर के रखते थे और उनका जो भी प्रजनन होता था और उसकी वृद्धि होती थी, आप लोगों को पता है, बच्चे को जन्म देते थे, उसका पालन करते थे और उसको खाने के रूप में इस्तेमाल किया करते थे। इसमें विकास होता है, ध्यान में रखिएगा। आगे नौ पाषाण काल के बारे में जान लेते हैं। इसमें खाद्य उत्पादक यानी फ्रेंड्स इसमें तो आखेटक और खाद्य संग्राहक थे, खाद को संग्रह करते थे, इसमें आखेटक और पशुपालक थे, इसमें खाद को उत्पादन करने लगे यानी खाद्यान्न चीज़ों को इसमें प्रोड्यूस करना सीख गए, यानी कृषि एग्रीकल्चर से रिलेटेड चीज़ें इसमें आती है, इसमें खेती करना शुरू कर देते हैं। तो आपको समझ में ये चीज़ें आया होगा।
आइए पाषाण काल की विशेषताओं के बारे में जान लेते हैं। तो पूरा पाषाण काल का जो समय है फ्रेंड्स उसे जान लेते हैं। यह अज्ञात काल से 9000 ईसा पूर्व तक माना जाता है। ध्यान रखिएगा, किसी किसी बुक में आपको 25 लाख ईसा पूर्व और किसी किसी बुक में आपको 5 लाख ईसा पूर्व भी देखने को मिलेगा, लेकिन आप लोग इसको याद रखिएगा हमेशा, आपसे आप, आप भूलिएगा नहीं, कन्फर्म रहिएगा, ये आपको कन्फ्यूजन क्रिएट नहीं करेगा। पूरा पाषाण काल अज्ञात काल से 9000 ईसा पूर्व, मध्य पाषाण काल 9000 ईसा पूर्व से 4000 ईसा पूर्व और नव पाषाण काल 4000 ईसा पूर्व से 2500 ईसा पूर्व। आइए पूरा पाषाण काल की विशेषता जानते हैं। तो पूरा पाषाण काल में फ्रेंड्स मानव जीवन अस्थिर था, यानी लोग भ्रमण करते थे, एक जगह स्थिर नहीं रहते थे, एक जगह से दूसरे जगह पूरा महाद्वीप पर, एशिया, यूरोप, अफ्रीका, पूरे महाद्वीप पर भ्रमण करते थे। समझ में आया? झुंड में शिकार किया करते थे, झुंड में मिलकर के सभी लोग समूह में मिलकर के शिकार करते थे और मारते थे पशुओं को और उनको खाते थे। खाद्य संग्राहक तो थे ही, आप लोगों को पता है। आग का आविष्कार इसी काल में होता है। तो आग का जब आविष्कार होता है तो कच्चे मांसों को पकाने लगे, जो भी जानवरों को मारते थे, शिकार किया करते थे, उसको पकाकर खाने लगते हैं। उसके बाद फलक संस्कृति, तो इसी काल में फ्रेंड्स फलक का मतलब होता है फ्रेंड्स चमकदार हथियार, चमकदार पत्थर के हथियार को फलक बोला जाता है। तो इसी, इसी काल में फलक संस्कृति का उद्भव होता है। उसके बाद आधुनिक मानव जिसे होमोसेपियंस के नाम से जानते हैं, इसी काल में उदय होते हैं। और इसी काल में बटिकाश्म उद्योग चलता है। बटिकाश्म का अर्थ होता है फ्रेंड्स पत्थर के गोले से वस्तुओं का निर्माण किया जाता था, पत्थर के वस्तुओं से, पत्थर के गोले से वस्तुओं का निर्माण किया जाता था, इसी कारण इसे बटिकाश्म उद्योग के नाम से जाना जाता है। उसके बाद मध्य पाषाण काल के बारे में जान लेते हैं। तो मध्य पाषाण काल में फ्रेंड्स ये सारी विशेषताएं तो होंगी ही होंगी, ये सारी चीज़ें होंगे, लेकिन इसमें हुआ फ्रेंड्स कि ये पशुपालक हो गए, यानी पशुओं को पालना शुरू कर दिए। और नव पाषाण काल में फ्रेंड्स ये कृषि यानी खाद्य उत्पादक कृषि शुरू किए और सबसे पहले गेहूं और जौ को उगाए। ध्यान में रखिएगा, मानव सबसे पहले गेहूं और जौ को उगाया है, यह ध्यान में रखिएगा। चाक का आविष्कार इसी काल में होता है और चाक का आविष्कार जैसे होता है तो मिट्टी के बर्तनों का भी बनाया जाने लगता है। मिट्टी से जो भी बर्तन बनाए, जैसे आपको पता होगा, आपको मृदभांड बनाए जाते हैं, ये सारी चीज़ें। कुत्ता को सर्वप्रथम पालतू इसी काल में बनाया जाता है। तो ये चीज़ें आप लोग ध्यान में रखिएगा। अब आइए जानते हैं पूरा पाषाण काल के प्रमुख स्थल। तो पाषाण काल के प्रमुख स्थल के अंतर्गत सबसे पहले हम लोग जानेंगे पूरा पाषाणकालीन स्थल जो भारत में है। फ्रेंड्स सोहन नदी घाटी पंजाब पाकिस्तान में पड़ता है, ध्यान में रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है सोहन नदी घाटी, यह पूरा पाषाणकालीन स्थल है। उसके बाद कश्मीर है फ्रेंड्स, उसके बाद है फ्रेंड्स थार राजस्थान, उसके बाद है बेलन घाटी उत्तर प्रदेश, उसके बाद है भीमबेटका मध्य प्रदेश, रायसेन जिला में है फ्रेंड्स मध्य प्रदेश के, उड़ीसा है नेवासा महाराष्ट्र और इनामगांव महाराष्ट्र, ये, ये स्थल को याद में रखिएगा। अगला है पाषाण काल के प्रमुख स्थल के अंतर्गत हम लोग मध्य पाषाणकालीन स्थल के बारे में जान लेते हैं। तो बागोर राजस्थान, सराय नाहर राय आपको जान लीजिएगा, आपको सराय नाहर राय पड़ता है आपको उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में। सराय नाहर जो राय जो है उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में पड़ता है। पायसरा मुंगेर बिहार में पड़ता है। लंगनाज गुजरात में पड़ता है। आदमगढ़ मध्य प्रदेश में पड़ता है और भीमबेटका मध्य प्रदेश के ही आपको रायसेन जिला में पड़ता है। अब जानते हैं पाषाण काल के प्रमुख स्थल के अंतर्गत नौ पाषाणकालीन स्थल। फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो तो आप लोग मेरे फ़ोन पे और गूगल पे ये नंबर है, इस पे आप लोग मेरा आर्थिक सहायता जरूर कीजिए और हमको सजेस्ट कीजिए कि अगला वीडियो किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं, मैं जरूर बनाने का प्रयास करूंगा। तो नौ पाषाणकालीन स्थल के अंतर्गत फ्रेंड्स मेहरगढ़ बलूचिस्तान पाकिस्तान, इसी से इसी का यहीं से फ्रेंड्स सबसे पहले गेहूं और जौ के साक्ष्य मिले हैं। पूरी दुनिया में सबसे पहले गेहूं और जौ के उगाने के साक्ष्य मेहरगढ़ बलूचिस्तान पाकिस्तान से ही मिले हैं। कोल्डिहवा उत्तर प्रदेश इलाहाबाद में है फ्रेंड्स, यहाँ से चावल उगाने के विश्व में प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। सबसे पहले विश्व में चावल उगाने का साक्ष्य यहीं से मिला है। उसके बाद नौ पाषाणकालीन स्थल में असम का है फ्रेंड्स, असम जगह है, इसे मारकडोला एक जगह है असम में, वहाँ पर है। चिरांद बिहार में पड़ता है, सारण जिला में, उसको ध्यान रखिएगा। कर्नाटक में बहुत सारे जगह हैं जिसमें पिकलीहल, मस्की आदि चीज़ें हैं। तमिलनाडु के अंतर्गत पायमपल्ली एक जगह है, उसके बारे में जान लीजिएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा लाइक जरूर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।